Hello guys, welcome to my vlog. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे और मैं भी बहुत ठीक हूँ और मैं इंजॉय कर रही थी शादी, जिसकी वजह से मैं अपने लॉन्ग व्लॉग नहीं डाल पा रही थी, लेकिन मैं मिनी व्लॉग लाजिम डाल रही थी। और ये था मेरे बारात का व्लॉग, जो कि मैं पॉलर आ चुकी थी और मैं बहुत लेट हो गई थी। पॉलर वाली ने मुझे जल्दी, मैं जल्दी चले गई थी, लेकिन उसने मुझे तैयार नहीं करा, सात बज गए थे। इस वजह से मैं जल्दी जल्दी पॉलर में तैयार हो रही थी। हम पहुंच गए थे अपनी लोकेशन पर और ये था हॉल, जो कि बहुत ज़बरदस्त लग रहा था और इनका स्टेज इतना ज़बरदस्त था। हालांकि ये बहुत छोटा सा हॉल था, लेकिन बहुत प्यारा और बहुत अच्छा लग रहा था। मैं घर पे अपनी वीडियो बना नहीं सकी क्योंकि बहुत टाइम हो गया, तो इसीलिए हम लोग डायरेक्ट हॉल ही पहुँच गए थे। और यहाँ पे हम लोग फ़ौरन आए और फिर मैंने जल्दी से, ये है मेरे दोनों बेटे जो कि बहुत प्यारे लग रहे थे, जो छोटा वाला ज़्यादा प्यारा लग रहा था, बहुत खूबसूरत लग रहा था। और ये है मेरी फाइनल लुक और मैंने पहनी थी ब्लैक कलर की साड़ी और साथ में पहने थे गजरे जो कि मुझे बहुत पसंद है। ये आ गए थे दूल्हे वाले और अब यहाँ पे हो रहा था निकाह, जो कि बहुत इमोशनल सीन है।
राजू आपसे कबूल है? कबूल है?
अल्हम्दुलिल्लाह निकाह बिल्कुल साथ खैर आफ़ियत के हो गया था और अब यहाँ पे खड़े रह के सब दुआ मांग रहे थे। निके के बाद हुई थी दूल्हा दुल्हन की एंट्री और ये क्लिप मैंने जब बना ली थी जब हॉल में कोई भी नहीं था, क्योंकि बाद में इतनी हड़बड़ी हो जाती और फिर सैलेड की वीडियो बनाना मुश्किल हो जाती, तो मैंने पहले ही बना ली थी क्योंकि मुझे रशियन सैलेड बहुत पसंद है और मैं बहुत शौक़ से खाती हूँ। मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है रशियन सैलेड और जब तो मैंने खाई खाई टिका के और अभी जब मैं वीडियो बना रही हूँ और अब देख रही हूँ तो अभी भी मेरा बहुत दिल चाह रहा है कि कहीं से रशियन सैलेड आ जाए और मैं खा लूँ। और स्टार्टर में था हमारे पास सूप और पापड़। सूप बहुत मज़े का था क्योंकि ठंड हो रही थी तो और गले को सुकून दे रहा था और बहुत अच्छा लग रहा था। और यहाँ पे बन रहे थे लाइव गोला कबाब जो कि बहुत मज़े के थे और मुझे गोला कबाब बहुत पसंद है क्योंकि मैं चिकन बहुत कम खाती हूँ, लेकिन मैं बीफ ज़्यादा शौक़ से खाती हूँ। इससे पहले शादी में मेरे नन के बेटे की तो मैंने गोला कबाब नहीं खाई थी, तो अब के मैंने बोली थी मैं पहले टिक्का के गोला कबाब खाऊंगी। और यहाँ बन रही थी कोयले पे कढ़ाई और जब कोयले पे कढ़ाई बनती है तो उसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब, बेहतरीन और उम्दा हो जाता है। और हर चीज़ लाइव बन रही थी तो तिक्के क्यों ना बने लाइव, तो फिर तिक्के भी हम लोगों ने लाइव बनवाए जो कि बहुत मज़े के और जूसी और टेस्टी, ऐसे कि इसका जवाब ही नहीं, इसका मज़ा मुंह में रह गया। और यहाँ पे लगा हुआ था लाइव तंदूर जो कि मज़ेदार, आहा आहा वाह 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 भाई, आज तो पूरी चीज़ें लाइव ही लाइव चल रही थी। और तंदूर में इतनी छोटी छोटी रोटियां बन रही थी, उसके बाद उसने निकाला और ये मक्खन लगा के उस पर कलौंजी डाले तो मज़ेदार, बहुत मज़ा आ गया इन रोटियों का। इसका टेस्ट ही बहुत अलग था। वाकई में खाना इतना अच्छा मेरी नंद ने रखा था और इतना टेस्टी था। और ये लग गया था खाना। मैंने बोली खाना लगने से पहले मैं ज़रा पूरे आइटम दिखा दूँ। टिक्के, बिरयानी, गोला कबाब, लाइव कढ़ाई और साथ में रोटियाँ और मीठा बहुत मज़े का था, बहुत टेस्टी था, मीठा भी बहुत अच्छा था। कोल्ड ड्रिंक भी थी पर मैं उसकी वीडियो बनाना भूल गई। उसके बाद भाई आ गई थी आइसक्रीम, बहुत मज़ेदार थी और बच्चों की फेवरेट आइसक्रीम, पूरे बच्चे उस पर टूट पड़े। और यहाँ हो रही थी रुखसती और हमने किया दुल्हन को अल्लाह हाफिज़ और उसे कहा बहुत सारी दुआओं के साथ कि अल्लाह पाक वो अपने घर में खुश खुर्रम और आबाद रहे। और फिर हम लोग आ गए थे घर और हमने करी लिफाफों की बारिश, क्योंकि शादी में आओ और लिफाफे खोलो तो उसमें इतना मज़ा आता है। और फिर उसके बाद चाय का टाइम आ गया था। मैं तो चाय पीती नहीं, लेकिन सबने चाय पी। फिर लड़के वालों के पास से आया था मिठाई का टोकरा, जिसकी की हमने अनबॉक्सिंग। जब भी हमने खोल लिया और उसमें से निकाली मिठाई। हमने किया था वहाँ पे नाइट स्टे और हम लोगों ने पूरी रात इतना मज़ा, हंसी मजाक, गाने, हल्ला गुल्ला किया और हमें बहुत मज़ा आया, इतना एंजॉय किया हम लोगों ने। तफरी आई, बहुत दिनों बाद ख़ानदान में शादी आई थी तो इसीलिए हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया, बहुत हंसी मजाक हल्ला गुल्ला किया। ओके गाइस, फिर मिलते हैं वलीमे के व्लॉग में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, मुझे दुआओं में याद रखिए, मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मुझे आपकी प्यार मोहब्बत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ओके गाइस, फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।